हेलो एब्रीवान कैसे हैं आप सब लोग आज इस टॉपिक पर हम लोग बात करने जाएंगे वह है आप लोगों का ट्रांस्पोर्ट एंड कम्मुनिकेशन यह टॉपिक आप लोगों के यह एक स्लेबस में आप लोगों को देखने को मिलेगा लेकिन यह टॉपिक ऐसा है इसम को तूधा पॉइंट होते हैं तभी आप लोगों ने पंचायद अकाउंट असिस्टेंट में देखा था कि 30 में से 20 प्लस क्वेशन एड इस हमारी जीके से आये थे जो मैंने आपको करवाई थी तो आज भी हम लोग उसी तरीके से काम करेंगे पहले मैं आप लोगों को ची आप अपनी लाइफ में कोई भी चीज अगर आपके सामने है आप वो चीज को देखें और आप सोचें कि यह आप तक पुंची कैसे यह आपके तक आई कैसे क्या यह जो चीज थी है यह बनाई गई है कहां से आप लोगों तक पहुंची है कौन-कौन सी जगा से इसे ट्रा है लेकिन हम इसमें पूरे आराम से करेंगे पांसे चे टॉपिक में अगरे आपको पाट्स लेकर आऊँगा जिसमें सारा करेंगे MCQs पे हमें ध्यान दखना है कि क्या question आपसे exam में पूछा जा सकता है हो सकता है transport and communication के नाम पे आपसे current affair का भी question पूछा जाए तो ये भी हमें ध्यान दखना है current affair किस तरीके से पूछा जा सकता है मान लीजे जिस तरीके से भी आपके सामने चनैनी नाश्री टनल है उसका नाम जो बदला गया है वो भी आपका इसी topic में आ सकता है जैसे हम लोगों को ने देखा है जोजिला पास है उसका नाम भी उसका काम भी और उसका जो length है ये सब आपका इसी topic में पूछा जा सकता है तो ये सारे जितने भी एंगल से या जितने भी type से जैसे भी question पूछ सकता है वो cover करेंगे तो चलिए हम बात करते हैं यहां पर लेकिन आप लोगों को बता दूँ आप लोगों का जो mock test third है वो आप लोगों का 30 मेह को है इसी के साथ साथ अब आप लोगों को हमारे channel पे भी practice set मिलेंगे तो आपके आइस करना शुरू कर लें और जिन लोगों ने यह पहले दो टेस्ट नहीं दिये आप चाहें तो वो भी ऑल्ली बोड के आप पर दे सकते हैं तो चलिए अब हम बात करेंगे transport and communication में क्या-क्या चीजें आती हैं सबसे पहले आज हम transport पर बात करेंगे क्या-क्या चीजें होती हैं किस तरीके से होती हैं देखिए means of transport के अगर मैं बात करूँ तो तीन तरीके के transport के जो means हैं वो आप लोगों ने देखे होंगे सुने होंगे और आपके सामने हैं पहला हम लोग क्या कर सकते हैं लैंड के थूँ चीजों को ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं अब लैंड के बात दूसरा क्या आता है वो आता है आपका water पानी के जरीये हम लोग कर सकते हैं तीसरा आता है आपका air यह बिल्कुल basis concept है आज हम सिरफ introduction ही ज्यादा देखेंगे अब land में भी ये further divided है आपका road, pipeline, road में आप लोगों ने देखा होगा आपके जो highways होते हैं, ये आजाते हैं, आपका जो border road organization बनाती है, वो आजाते हैं, highways जो आपके NHAI बनाती है, ये सब इसके under आजाता है, इसके अलावा क्या आते हैं, आपके जो national highways ये जो मैंने भी आपको बताए, pipeline में आप लोगों ने देखा होगा, आपकी metros गहरा आ जाती है, और आपकी तीसरी आती है railway, अगर हम इसके static facts पे जाएंगे, कौन सा सबसे बड़ा है, कितनी length है, कौन सी total है, तो ये बहुत ही जादा वास्ट हो जाएगा, मैं आपको सिरफ exam oriented बताऊंगा, कि exam में क यहां से आपका MCQ बनके आ सकता है, और आप लोगों ने देखा होगा, मैंने आपको 73rd amendment पढ़ाया था, उसमें से questions जो आया, वहीं से आया, popular personalities पढ़ाया थी, वहीं से question आया, तो यही चीज़े हम इसमें भी करेंगे, दूसरा आ जाता है आपका water, अब water में किस तरीके से आ oceanic roots, तीसरा आ जाता है आपका air, अब तीसरा क्या होगा, कौन-कौन सा हुआ वह आ आगया, आपका national और international, आज जो हम बात करेंगे, वह हम करेंगे, आपका जो पहला है road, उस पे हम बात करेंगे, किस तरीके से आ सकती हैं, चीज़ें, क्या-क्या पूछे जा सकता है, तो land transport की अगर मैं बात करूँ, तो सबसे पहली हम बात करेंगे road transport की, अब पहला question जो यहाँ पर बनता है आप लोगों के सामने, अगर मैं आप से पूछूँ कि दुनिया का सबसे बड़ा road network किस country का है, अब यहाँ से इस तरीके से questions आप से पूछे जाएंगे, मैं आपका options भी द तरीके के exam में पूछे जाएंगे, largest road network किसका है, तो यह आपको याद रखना है, यह है आपके USA का, पहला MCQ मैंने आपको यहाँ बताया है, अगर आप से exam में पूछा जाए, second largest किसका है, तो second largest जो है वो है आपका इंडिया का, यह तो आ गया आपका static part जो आपको याद रहेंगे, अब हम थोड़ा सा detail में बात करते हैं, यहाँ पर यह PDF आप लोगों को lecture के बाद मिल जाएगा, India has one of the second largest road networks, यह आपको याद रखना है, कितना है, कितना नहीं, यह आपको नहीं याद रखना, यह static figures है, यह आपकी जो figures है, यह डाइनमिक है, यह चेंज होती रहत रखनी, जितनी भी इसमें figures होंगी, जो आपको याद रखनी है, वो मैं आपको last lecture में बता दूँगा, एक ही lecture होगा, जिसमें सब आपके सामने होगा, वो आपको याद रखना है, अभी आप सिरफ इसे सुनिये, राम से, अब यहाँ पर India अगर हमारी second largest है, तो मैंने आपक को भी बताया, largest किसका है, road network, तो यह है आपका, USA का, और यही आपका, एक MCQ बनके exam में पूछा जा सकता है, इसके अलावा, अगर हम यहाँ पर बात करें, शेर्षा सूरी जी ने क्या किया था, शाही road, यानि कि शाही means royal, royal road को बनाया गया था, अपना जो empire था, from the Indus Valley to the Sonar Valley in Bengal, अब Indus Valley से लेके Bengal तक बनाया गया था, यहां MCQ किस तरीके से पूछा जा सकता है, यहां आपके 2-3 MCQs निकलते हैं, पहला, किसने बनाई थी शाही road, अब यह चीजें आपको याद रखनी हैं, और आपको bullet points में ही note बनाने हैं, मेरे lectures के, किसने बनाई थी, तो वो के, कहां तक, Soniar Valley तक बनाई थी, जो कहां पे है, Bengal में, तो जो road इन्हों ने बनाई थी, अब यहां पे equation, यहां पे आता है, कि शाही road का नाम बदल के क्या रख दिया गया, शाही road का जो नाम था, वो बदल के रख दिया गया था, GT road, यानि कि Grand Trunk Road, यह तीन चीजें आपको याद रखनी है, British period के दोरान इसको change कर दिया गया था, यह कहां से कहां तक थी, तो यह Calcutta से लेके पशावर तक थी, अब Calcutta आपका आजाता है, यहां पे, अगर मैं बात करूँ, यहां पे आप लोगों के साथ थोड़ी सी, मान लीजिए, यह इंडिया का map है, इस तरीके से, यहां पे आपका Calcutta है, और यह पाकिस्तान में आपका पिशावर आता है, तो यह आपकी GT road जो थी, इतनी थी, नाम किसने बदला, यह जो words मां बोर रहा हूं, बहुत simple English में आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, आपको बस story की तरह सुनना है, GT road नाम बदल दिया गय आज की डेट में अगर हम बात करें, यह तो आगया आपका British period के दोरान जब इंडिया और पाकिस्तान एक था, आज की डेट में कॉलकटा से लेके अमरित सर तक, यहां पे आपका आता है पंजाब, और यहां पे ही आपका आज की डेट में इतना है, कॉलकटा आपका यहां पे और यह आगया आपका अमरित सर, तो आज की डेट में अगर आपसे question पूचा जाए कहां से कहां तक थी GT Road, तो यह आज की डेट में है, कॉलकटा से लेके अमरित सर तक, अगर आपसे पूचा जाए British rule में यह कहां तक थी, तो यह थी आपकी, कलकटा से लेके पेशावर तो यह आपका आ गया one of the most important questions तो इसके अलावा इसके और बाइफरकेट किया गया है National Highway NH1 के नाम पर from Delhi to Amritsar और Amritsar से लेके और Delhi से कॉलकटा से NH2 अब यह जो चीज आपको मैंने समझाई है आप यहां पर थोड़ा सा ध्यान दे यह आजाता है आपका Amritsar यहां कहीं आपका क्या है Delhi तो यह जो पार्ट है यह है आपका NH1 और इसके बाद जो पार्ट है आपका Delhi से कॉलकटा था कि यह आगया आपका NH2 तो यह चीजे भी National Highway कौन सा है और कहां से कहां तक है यह मैं आपको चीजें बताऊंगा लॉंगेस्ट और स्मॉलेस्ट भी बताओ यह क्वेशन हमारे Facebook में बहुत बार आपको देखने को मिलेगा बहुत बच्चे बहुत बार पूच चुके हैं अच्छा क्वेशन है एक्जाम में आने के चा लगा था शाही रोड आपको बता हूं तो ब्रिटिश रूल में इसका नाम बदलके रख़ दिया गया था जीती रोड जीटी रोड कहां से पूच्छा जाए शाही रोड कहां से से ही यही चीज जो आपके सामने है यह कम से कम भी 6-7 mcq सिरफ एक स्लाइड में है जो आपके सामने है मैं लास्ट में सारा लेक्चर रिवाइस करूंगा तो ध्यान से सुनते रहें आपके इस लेक्चर के बाद इसको रिवाइस करने की भी जुरूरत नहीं पड़ेगी दू इंडिया में रोड्स को लेके या रोड्स को बनाने को लेके वो बनाया गया कब था या वो सीरियस एटेम्ट कब किया गया था वो किया गया था आपका 1943 में अब ये डेट आपको याद रखनी है 1943 में पहला serious attempt किया गया था इंडिया की road transport को improve करने के लिए इंडिया की road transport को अच्छे तरीके से बनाने के लिए और उसका नाम क्या रखा गया था और उसका plan का नाम था आपका नागपुर plan यह most important है आपका यहां से भी एक MCQ निकल सकता है exam में आपको यह चीज याद रखनी है road transport जो modern sense में अगर हम बात करें काफे limited सा world war 2 से पहले world war 2 के बाद जब उने देखा कि जाने आने में जब यह हुआ था जाला detail में नहीं जाएंगे तो नागपुर plan जो था वो बनाया गया था लेकिन यह plan क्या हो गया था फेल plan fail होने की वज़ा क्या थी यह मैं आपको story की तरह सुनाऊंगा ताकि आप लोगों को जो चीजे हैं वो अच्छे से समझ आए देखो अजादी से पहले क्या थे यहां पर princely states थी और princely states और British जो empire था इन लोग इनकी आपस में इतनी coordination यह इतना नहीं था जिसकी वज़ास से यह जो है यह पूरी तरीके से flop हुआ plan fail हुआ लेकिन आफ्टर independence अब यहां पर चीज आपको याद रखनी है आफ्टर independence 20 years plan जो था वो इंटर्डूस किया गया वर्ड का अब 1961 में क्यों किया गया था अब यह लोग आप मेरे को कमेंट बॉक्स में लिखके बताएं पहली चीज आप यहां पर आपको समझना है जो इस स्लाइड से आपके सामने mcqs निकलेंगे road transport जो बनाने की कोशिश की गई थी इंडिया में जो एक प्लान बनाया गया था वो था नागपूर प्लान 1943 में इसको भी आपको याद रखना है डेट को बनाया गया था लेकिन वह फेल हो गया था क्योंकि जो आपस में कोडिनेशन कह सकते हैं आप लोग वो उतना नहीं था लेकिन इंडिपेंडेंस के बाद जब ब्रिटिश इंपायर यहां से चला गया तब 20 चीजें यहां पर लाई गई वो लाई गई थी तीन तरीके से इन्होंने कहा गया था कि अब जो पर्पस होगा construction का या maintenance का road का उसे classify क्या किया गया था उसे classify किस तरीके से किया गया था मैं आपको जरा वो बता दूं Independence के बार मैंने भी आपको बता 20 years plan लेकिया है लेकिन आप roads बनानी है इंडिया इतना बड़ा है किस तरीके से roads बनाई जाए क्या किया जाए कैसे किया जाए तो यह further classify किये थे पहला क्या national highway अभी हम यह सारा थोड़ा सा detail में पढ़ेंगे तक आपको याद रहे अब national highway क्या करेगा जो आपकी states को जोडता है उसके लिए पहले क्या किया गया कि states तक आने जाने में तकलीफ ना हो national highways बनाए जाएंगे दूसरा क्या किया गया दूसरा किया गया state highways जैसे अब मान लीजिए आप लोग डोड़ा में रहते हैं या जोड़ी में रहते हैं आपको जम्मू आने तो इस पर काम किया गया कि जो state के अंदर highways होंगे उसे इंप्रूफ किया जाए उन्हें बनाया जाए तीसरी चीज़ क्या बनाया गया major district roads अब ऐसा तो है नहीं कि हर जगा पर आपके highway बनेंगे आपकी कहीं जगा districts में है जैसे मुझे जम्मू से सांबा जाना है सांबा छोड़िए आप लोग यहां से जम्मू से areas उसे improve करना है यह 20 years plan में सब डिसके बाद क्या आ यहां पर जो आपकी बॉर्डर के साथ areas घ्री यह जो high aae ى उन्हें इम्प्रूफव करना है तो यह सारा एक plan बनाया गया अब यहां पर हम बात करेंगे किस तरीके से और क्या-क्यkeps आपको यहां से road transport में निकल सकते हैं सबसे पहली चीज जो नेशनल हाइवेज आए यहाँ पे हम लोगों के जितने भी नेशनल हाइवेज हैं वो कौन बनाता है तो वो बनाता है आपका एन एच ए आई नेशनल हाइवेज अथोरिटी आफ इंडिया यह बनाता है अब यहाँ पर question जरूरी नहीं है आपको कि आम इतना डिटेल में रोड ट्रांसपोर्ट अंड कम्मुनिकेशन पड़े और आपको जरूरी नहीं है question यहाँ पर आए प्रेशन आपको यह आ सकता है कि इस समय मिनिस्टर कोन है नितिन गटकरी जी अब यहाँ पर जरूरी नहीं है आपको question यह भी पूछा चीज़ें आपको याद रखनी है अब वापिस आये topic पे national highways जो है जितने भी development project है सारे के सारे कौन बनाता है और यह क्या करते हैं यह different phases में हर एक चीज को चलाते हैं हर एक चीज को अलग करते हैं कितने national highways हैं कितनी length है यह सब static part है यह मैं आपको end में बताऊंगा जो current status चल आपको भी बताया यह बनाए किसली जाते हैं यह बनाए जाते हैं इंटर स्टेट जितना भी transport movement होता है या वह defense का होगा या फिर वह materials का होगा या strategic areas का होगा तो यह सब national highways के लिए energy बनाते हैं यह सारी चीजे इसके अलावा यह काफी state capitals को चोड़ता है जैसे आप लोग द देखें तो यह सब चीजें आपकी वहाँ पर आ जाती है अब एक question यहां पर आता है कि NHAI कब बनाए गई क्या कब से यह operationalized है तो यह है आपकी operationalized 1995 आपको यह bullet points में notes बनाने हैं अपनी wording में बनाने में end में lecture के end में सारा एक आपको बताऊंगा किस तरीके से notes बनाने हैं ता जो NHAI है यह किस ministry के अंडर काम करता है तो यह काम करता है ministry of surface transport के यानि कि ministry of road and highways के अंडर करता है basically NHAI के sorry यहां पर मैंने एक चीज बोली NHAI जो यहां पर है road and highways के जो minister है वो नितिन गटकरी जी है तो यह आप लोगों के सामने एक आगया part लेकिन आप यहां पर जो चीज है वो आप लोग देखिए यह most important है आपके national highways के related golden quadrilateral क्या है golden quadrilateral क्या है यह बहुत ही जादा important है आपको इसका static part भी याद रखना है कितनी it comprise construction of 5846 km 4 by 6 lane है high density traffic corridor है to connect India's four big metro cities अब वो four big metro cities क्या है कूंसी है एक तो आप लोग यहां देख रहे हैं यह है आपकी Delhi एक आप यहां देख रहे हैं यह है आपकी Mumbai और एक आप यहां देख रहे हैं चिन्नाई और एक आप यहां देख रहे हैं कॉलकटा तो यह चारों आपको याद रखनी है एक्जाम में question हो सकता है आपसे पूछा जाए कि इन में से कौन सी जो city है वो golden quarter का पार्ट नहीं है options आपको दिये जाएंगे Delhi कॉलकटा चिन्नाई चंदिगर तो यह सब आपको याद रखना है golden quarter का पार कौन नहीं है तो वह है आपके चिन्दिगर कौन चार है दिली कॉलकटा चिन्नाई और मुंबई यह बहुत ही जादा important है आपके इस topic से related तो यहां पर क्या है विद्धा construction of golden quarter the time distance and cost of movement among the mega cities of India will be considerably minimized तो यह जो golden quarter quarter है आपको याद रखना है आप देख सकते हैं quarter quarter की shape में है य तो यह आपको याद रखना है बहुत ही ज्यादा important है बात करते हैं अब हम लोग next slide के उपर क्या है important यहां पर अब इसके बाद क्या चीजें आई यह तो अभी हमने golden quarter पड़ा अब इसके बाद हम लोगों ने देखा north south और आपका east west इसके लिए जो quarter door बनाए गए हैं यह कह कहां से कहां connect करते हैं अब नौर्थ में अगर हम बात करें तो नौर्थ मोस्ट जो आपकी city आती है वो आती है श्री नगर नौर्थ से लेके south में कहां तक तो वह आती है आपकी कन्या कुमारी तक इसी के अलावा अगर हम east से west corridor की बात करें तो वो आता है आपका सिल्चर जो असाम में है वहां से लेके कहां तक पोर बंदर जो आपका कहां पे है गुजरात तो आपको यह चारों को याद रखना है यह चारों भी बहुत ही जादा important है north south east west corridors को लेके आपको कोई confusion नहीं हो से कहां से कहां तक है एक बारी फिरसे म single किश्मीर में है कहां तक है यह वहां पे कणने कुमारी कहां पर है यह है का तामिनाडू में इसके his to west अगर हम बात करें to East में आ जाता है आपका कों सा सिल्चर जो है आपका असाम में यहां कलकता से कन्फ्यूज मत कर देना इसको और इसके अलावा जो आपका यहां पे आता है वो आता है आपका पोर बंदर जो की है आपका गुजरात में आपको यहां तक आपको क्लियर हुआ होगा अब बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट अगले पॉइंट पर स्टेट हाइवेस मैंने आपको बनाता है या कौन मेंटेन करता है यह अब आपको यहां पर इंप्रेंट टाउन्स है उन्हें क्या जाए उनकी मेंटेनन्स को लेके यह सारी चीज़े आपकी यहां पर हैं अब यहां पर एक फैक्ट है यह आपको एग्जेक्ट परसेंट नहीं याद करने बट एक आपको आईडिया रखना है मान लीजिए हमारे इंडिया में 100 परसेंट बनती है लेकिन सिर्फ चार परसेंट जो हैं वह आपकी स्टेट हाइवे कवर करता है तो बाकी की सारी मान लीजिए डिस्ट्रिक हैड को रोट आगी या सांबा से कठूँआ अगर मैं बोलू तो यहां पर यह जितना भी है टोटल कितना है सिर्फ आइडिया के लिए मान लीजिए चार परसेंट आपका जो है वह है आपका स्टेट हाइवेस का चोदा परसेंट जो है वह है जादा है क्या अब यह जो चीज है यह आप लोग खुद देखेंगे और आप लोग देखेंगे कि कितनी जादा रोड जो है वह बनी है इंडिया में कितनी जो रोड है वह आप लोगों के सामने है रोड ट्रांसपोर्ट में बात करें रूलर रोड की जो आप गाउं में ज तो यह आपको एक्जेक्ट फिगर नहीं याद रखनी अगर आपसे कभी क्वेशन पूछा जाए कि इन में से जो रोड्स है कून सा सबसे ज़्यादा एरिया कवर करता है स्टेट हाइवे डिस्ट्रिक्ट हाइव रोड्स या रूलर रोड्स तो आपको याद रखना है रूल पड़े आपको चीज़े हमेशा दिमाग में रहेंगी इसके अलावा जो रोड्स बनती है अभी तक जो हमने डिस्कस की है नैशनल हाइवे थे इस अलावा रोड त्रांस्पोर्ट में क्या आ जाती है जो आप लोगों की बारडर रोड्स होती है जो एरिया आपका बारडर के साथ connected होता है या हम जिसे international highways कह सकते है मैंने इक चीज करंडे फेर्म में बहुत बार बताई है national highways आपके NHAI बनाती है लेकिन जो आपके border areas होते हैं उसे बनाता है आपका border road organization और ये इसका symbol है ये भी आपको याद रखना है कभी ना कभी life में कही ना कई काम आएगा BRO कब बनी है तो BRO establish की गई थी 1960 में BRO पहले बनाई गई है NHAI बाद में operationalize हुई है तो ये भी आपको चीज दिमाग में रखनी है exact date आपको नहीं याद रखनी ये मैंने आपको पहले भी कहा है जो चीज रखनी होगी मैं आपको बता दूँगा MC की उसकी form में तो यहाँ पर जो main चीज आती है आप लोगों ने देखा होगा काफी सारे हमारे hilly areas हैं काफी सारे ऐसे भी हमारे यहाँ पर areas है Northern या North Eastern boundaries है जहां पर रोड बना रहे इतना असान नहीं है अभी भी हमने काफी करेंड़े देखे हैं जहां पर काफी जादा disturbance चलती रहती है तो यह सब चीजें जो है आपकी कोन बनाता है यह बनाती है BRO Border Road Organization इस चंदीगर्टू मैनाली हिमाचल परदेश और लडाक यहां तक इन्हों ने रोड बनाई है तो यह एक आप लोगों के सामने है इसके बाद अगर हम बात करें जो latest अभी चीज़ें चल रही है भारत माला एक प्रोग्राम जो आप लोगों के सामने है जिसके अंडर अभी काफिक इस्ट्रक्शन हो रही है परधान मंत्री ग्राम सड़क योजना यहां पे भी यह सारी चीज़े हम डिसकस करेंगे step by step ऐसा नहीं है कि आज ही एकी लेक्चर में सारा ले जाओ लेकिन आपको एक कोईंट यहां पर याद रखने कि भारत माला जो प्रोग्राम प्रोपोस किया गया है उसकी लास्ट डेट क्या है उसकी लास्ट डेट है 2022 क्योंकि यह टॉपिक ऐसा है जिसमें mcqs कहीं से भी पूछा जा सकता है आपके करंड फिर से पूछा जा सकता है आपके स्टैक से पूछा जा सकता है मेरी कोशी यह रहेगी मैं आपको सारे के सारे कवर करवाऊ तो एक क्विक यहां पर दूगा जो भी हमने चीजे पड़ी है जितनी भी चीजे हम लोगों ने आज के लेक्चर में देखी है मैं आपको सारा का सारा यहां पर एक बताऊंगा कि नोट किस तरीके से बनाने है पूरे लेक्चर के नोट आपके एक पेस से जाधा के नहीं होने चाहिए यह यह चीज भी आपको याद रखनी है सबसे पहले चीज हम लोगों ने जो पड़ी वह हमने पड़ी थी क्या मोड्स ओफ ट्रांसपोर्ट आज हमने सिरफ यह पड़ा मोड्स ओफ ट्रांसपोर्ट क्या-क्या होते हैं उसमें आपका आज आता है एक लैंड एयर वाटर इंडिया का फेकर और किया थी रखनी हमने खता उन्य आपको यूस टो आपका यूए सलने पहली चीज पड़ी उसके बाद हमने पड़ा किसके बारे में शेर्षा, सूरी जी के बारे में हमने एक चीज पड़ी क्या पड़ी वो चीज हमने हमने ये पड़ा इन्होंने बनाई थी शाही रोड कहां से कहां तक थी शाही रोड तो वो थी आपकी पेशावर से लेके कहां तक पेशावर से लेके कैलकटा तक लेकिन ब्रिटिश रूल ने क्या किय जब बृ्टिश सुल आया तो उन्होंने शाही रोड का नाम किया चेंज कर दिया शाही रोड का नाम वन गया GT रोड जीटी रोड ग्रैन ट्रंक रोड य है आज की डेट में आफ्टर इंडिपेंडेनस से कर लगर यह क्या है आपका यह है आपका arta पड़ी हमने क्या देखा हमने देखा 1943 में flatter organization कि प्लान और डौ मेसं किया गया था इसके बाद व्रड वार में इसे किया गया था क्योंकि काफी जादा जो मेन जरूरत रोर्ड की महसूस की गई थी वो वर्ल्ड वॉर्ड के दोरान की गई थी इसलिए 1943 में आपका नागपूर प्लान जो था वो इंट्रिड्यूस किया लेकिन यह क्या हुआ यह हुआ आपका फेल रीजन क्या था जो आपके ब्रिटिश थे और जो आपकी प्रिंसली स्टेट सी उनके बीच में कोडिनेशन नहीं बैठा इस वज़ा से आपका नागपूर प्लान फेल हो गया लेकिन आफ्टर इंडिपेंडेंट्स यानि कि 1947 के बाद अगर हम बात करें ना ब्रिटिश रहे ना प्रिंसली स्टेट रही तब क्या हुआ उसके बाद का 20 years प्लान 1961 ये जो प्लान आया आपका basically ये प्लान था क्या इस प्लान के तहट decide क्या किया गया कि आपके national highways बनेंगे state highways बनेंगे district roads बनेंगी ruler roads बनेंगी और आपकी जो भी बीरो घरा होती है चीजे वो सब आपके सामने आएंगी ये सब discuss किया गया उसके बाद NH में national highways में हम लोगोंने आज क्या पढ़ा national highways में हम लोगों आपने यह चीज पढ़ी आज कि जो भी आप लोगों के नेश्चनल हाइवेज होते हैं यह कौन बनाता है यह बनाता है आपका एन्एच ए आए एन्एच ए एए बनाता है आपके नेशनल हैवेज को हमने एक चीज देखी यहां पर इसके साथ Golden Quadrilateral आफ यह Golden Quadrilateral था क्या किस तरीके से होगा यह हमने इस तरीके से देखा यहाँ पे यह आपका इंडिया का मैप आप मान ली और इस तरीके से यहाँ पे आया आपका ड़ली यहाँ पे आया आपका ॡृ Va गाई यहां पसल怎麼 नुटो कर तो चार पे आप हमने देखे चो इंट्रेड्यूस हुए टोटल व्हाइब 58 to six क्लॉमीटर यह हमने के बनाया गया किसको जो हमारी से Ņने फैंद associated वह अबिपर क्रेंब होता है उसे कंग किया जाये है इतना डीटेल में आपको को नहीं जाना इसके अलावा हमने क्या पड़ा नौर्थ साउथ कॉड़ कॉड़िडोर नौर्थ साउट कॉड़िडोर कहां से कहां तक है स्री नगर जो आपका JNK में है कहां तक कन्या कुमारी जो आपका कहां पर है तामिल नाडू इस्ट वेस्ट कॉरिडोर हमने पढ़ा कहां से कहां तक है इस्ट वेस्ट वेस्ट कॉरिडोर है आपका असाम असाम में कहां से सिल्चर से लेके गुजरात में कहां पर पोर बंदर तक यह हमन का basically काम रहता है यह सारी चीज़े देखना कि जो मूवमेंट है वह हो डिस्ट्रिक्ट रोड देखी हमने डिस्ट्रिक्ट यानि कि जो आपकी आपनी डिस्ट्रिक्ट है उसमें ट्रावल करने की असानी हो कितने परसंट है 14% के करीब करीब यह होता है आपको एक्जेक्ट याद नहीं रखना 4% यह है इसके बाद आता है आपका रूलर रोड जो की आपका 80% रोड ट्रांसपोर्ड या अगर हम रोड नेटवर्क करें की बात करें जो रोड लेंथ है वह आपकी रूलर एरियास की आ अब हमने पढ़ा other roads जो कोन बनाता है border road organization इस तरीके का उसका symbol है border road organization का काम क्या रहता है जहां पर हमारे international borders है या जो हमारे hilly areas है वहां पर road कोन बनाता है जहां पर मुश्किल हो जाती है वो बनाता आपका भी यारो यह चीज़े हमने पढ़ी इसके बाद हमने लास्ट में एक चीज़ को देखा भारत माला प्रोजेक्ट यह हमने पढ़ा 2022 तक इस पर हम डिटेल में बात करेंगे तो यह था आज का हमारा total lecture जो हमने पढ़ा एक quick recap मैंने आपको दे और आई होप आप लोगों को यह चीज आज समझ आई होगी देखो चारी हम लोग 2-3 साल से कर रहे हैं बहुत सारे लोग ऐसा क्लेम कर रहे हैं कि triple s कुछ था ही नहीं पहले उन लोगों ने प्लेस को बनाया तो चलो जो कोई भी क्योंड चीज कहता है तो मान लेते हैं जेके बैंक पंचायत अकाउंट असिस्टेंट यह दो एक्जाम हम लोगों ने दिये पंचायत अकाउंट असिस्टेंट के रिजल्ट तक हम लोगों के 75,000 सब्सक्राइबर्स थे जिस दिन इसक दिया पर पítूर यहां पर आके इस प्लैटफॉर्म पर आ आको पढ़ाता तो आप लोग उसको उतना ही प्यार दे थे हम लोग कभी यह चीज किंगे कि हम लोगों की वजक हम लोग कभी एंस हम लोग करते हैं आप लुग को आज ये पार्ट वन था मैं इस हफते में कोशिश करूंगा ये पूरा टॉपिक खतम करवा दूँ आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखके बताइएगा आपको ये टॉपिक कैसा लगा तो कल आपको मिलेगा ले पार्ट सेकेंड जिसमें हम लोग डिसकस करेंगे दूसरा सोर् ट्रांसपोर्ट लेकिन आप लोग ये याद रखी कि तीस मही को आपका टेस्ट है रिवाइस करते रहें मंडे से आपको टेस्ट मिल जाएगा कल हम बात करेंगे लैंड के उपर ही जो मारे पाइपलाइन और रेलवे सिस्टम है उन दोनों के उपर तो आई होप आपको all the best मिलते हैं आपा होछे काल